देखे आज हम बात करने वाले हैं रेल्वी सेक्टर के एक एश शेयर के बारे में जो आपको आर्वी अनल से भी तखड़ा रिटन देते वो दिखाई दे सकता है देखे आर्वी अनल पर मैंने एक वीडियो पहले भी बनाई थी आपको लगवग 40 रुपे के आसपास और तब कोबिट के टाइम पर और आज देखे 80 रुपे है ये और उस समय तो यूटूब चैनल नहीं था लेकिन अब जब मैंने चैनल बनाया तो ये 40 के आसपास था तब भी मैंने एक इसमें वीडियो बनाई आपके लिए तो जिसने भी उस समय लिया होगा एक अच्छा रिटन उ मैं देखने को मिलेगी एक रेल्वेस एक्टर के लिए तो देख लेते हैं कौन सी कंपनी है और क्या क्या फंडमेंटल से उसके देखते हैं देखें देखें कंपनी का मार्केट का एप अगर देखें इसका तो 43 रुपे का सिर्फ करण्ट प्राइज है 24 रुपे पर ये लि देखें लेकिन उससे पहले ये देखें अब जो है इसमें भी तेजी आने लगी है उपर की और काफी अच्छा रेल्वेस एक्टर के सारे ही शेयर अब उपर को जा रहे हैं और अगर कौन और प्रोज देखें तो पहले तो कौन देख लीजिए तो प्रोज में क्या है अप और एक healthy payout बना हुआ है dividend payout 20% का ठीक है और इसमें अगर हम कौन में देखें तो सिर्फ एक चीज थोड़ी सी negative दिखाई देती है वो यह है कि equity return इसका थोड़ा कम है company की अगर sales देखें तो आपको sales भी बढ़ती हुए हम ऐसे दिखाई देंगी कभी 6197 करोड हुआ करते थी अब हो गई है 2465 करोड और अगर हम इसका profit देखें तो देखें नेट profit अगर देखेंगे हम तो net profit में भी बहुत तखड़ा जंप हमें देखने को मिल रहा है इसमें कहीं 700 करोड का हुआ करता था अब है 6400 करोड का तो बहुत ही तखड़ा एक जंप हमें profit में भी देखने को मिल रहा है अगर बात करते हैं इसके compound sales growth की तो देखें हमेशा 20% के आसपास बढ़िए और profit growth 40% तो बहुत अच्छा है और CAGR 45 का है क्योंकि इसी साल ये list हुई है त ज्यादा पुराना नहीं है इसमें data और अगर कर्ज देखें तो कर्ज बहुत तखड़ा है इसके उपर ये तीन लाख छ्यासी अजार 733 करोड का कर्जा है कर्जा बहुत तखड़ा है रिजर्ब हैं 30,000 करोड के लेकिन देखिए क्योंकि ये finance sector से ये railway के finance sector से company आती है तो कोई इतनी दिक्कत होती नहीं है और उपर से सरकारी कंपनी है तो बहुत ज्यादा दिक्कत ये है नहीं करजे वाली अगर हम promoter holding देखें share holding pattern अगर इसको देखते हैं हम इसका तो 86% देखिए 86% promoters के पास है और FII के पास 1% और लगभग 3% DII के पास है और public के पास सिर्फ 9% कंपनी का नाम देखते हैं देखिए कंपनी का नाम है IRFC Limited अर्थात Indian Railway Finance Corporation Limited देखिए जितना भी Indian Railway में कामकाज होता है उसको यही फाइनेंस करती है और इसी कारण है यही कारण है कि इस पर जो है करजा है क्योंकि सारका सारा फाइनेंस यही देखती है railway sector का railway sector कितना बड़ सेक्टर है यह आप जानते ही है तो बहुत ही एक तखडी ग्रोथ कंपनी यह दिखा सकती है आगे भी और आप अगर इसका revenue split देखें तो देखें लीज इंकम थी इसकी यह लीज इंकम थी इसकी 75% और इंट्रेस्ट इंकम है 25% मतलब सिर्फ लीज पे ही जो इसने दे रखा वहाँ से 75% का revenue इसका 80 होता है और जो कर्ज यह company दे रही है IRFC को इसे railway को उससे 25% का इसका revenue 80 होता है तो बहुत ही शांदार एक business model company का है monopoly company है अकेली company है पूरे segment में तो आगे जो है बहुत ही अच्छी growth company की संभावित है हम मान सकते हैं कि यह 100 गुना भी हो जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक कर दीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए नमस्कार जय हिंद जय भारत